अच्छा दोस्तों हम अडोब इलस्टेटर का मीन इंटरफेस तो समझ चुके हैं और हम ये भी लाइन कर चुके हैं कि हमें न्यू डॉकुमेंट की सेटिंग्स किस तरह से डोब इलस्टेटर में चूज करनी होती है किसी भी मीडिया में काम करने के लिए अब हम जिस चीज की तरह बढ़ने लगे हैं वो ये है कि सौफ़वेर ओपन होने के बाद न्यू डॉकुमेंट चूज करने के बाद हम अपने सौफ़वेर के अंदर नैविगेट किस तरह से करेंगे यानि हम अपने सौफ़वेर में मूव किस तरह से करेंगे तो चले हैं चलती हैं डोब इलस्टेटर की तरफ अच्छा अब मैं वैसे ही प्रिंट मीडियम का एक स्टांडर्ड दॉकुमेंट जो है वो A4 Size का चूज़ कर लेता हूँ और ये Standard Settings मैंने जो है वो Document की Set कर रखी है अल्रेडी ताके मैं आप लोगों को आगे समझा सकूँ Create पे हमने क्लिक किया और ये अब हमारे पास Illustrator जो है वो Open हो चुका है अचा दोस्तों ये Adobe Illustrator का इंटरफेस तो मैं आपको पहले भी समझा चुका हूँ अब इस वक जो हमने चीज़ यहां पे सीखनी है वो ये है कि हमने इस Software के बीच में Move किस तरह से करना है देखें किसी भी Software में काम करने के लिए Tools वगरा को सीखने से पहले ये चीज़ जरूरी है कि आप ये समझ ले किस तरह से करेंगे यानि आप उसके अंदर Movement आपकी जो है वो किस तरह से होगी जिस तरह से किसी भी जगा पे आप एक जगा से दूसरी जगा जाने के लिए आपको किसी Road को का सहारा लेना पड़ता है आपको Navigation का सहारा लेना पड़ता है इसी तिना से कुछ ऐसे टूल्स हैं जो हमें यहां पे इलिस्टेटर के अंदर हेल्प आउट करेंगे जी नैविगेट करने के लिए तो चले मैं आपको वो दो तिन टूल्स जड़ा जल्दी से बताता हूँ और ताके आप लोग फिर इलिस्टेटर में नैविगेट करना सीख जाएए आपके कीबोर्ड के उपर दोस्तो जैसे ही आप स्पेस पार को क्लिक करेंगे तो यह आपके स्क्रीन के उपर आपको हाथ का एक निशान बना हुआ नजर आएगा जैसा कि आप इस वक्सक्रीन के उपर देख सकते हैं दोस्तों इसको हम कहते हैं hand tool ये hand tool किसलिए काम आता है दोस्तों ये अपने इस artboard को move करने के लिए आप इस्तमाल कर सकते हैं ये आप देख सकते हैं मैं इस वक्त screen के उपर इस artboard को बड़े ही अराम से freehand तरीके से move कर रहा हूं तो ये basically है जी हमारा hand tool जो के बहुत ज़रूरी है और ये जो navigation के जो दो थीन tools में आपको भी बता रहा हूं ये आप लोग बहुत randomly कोई भी tool इस्तमाल करते हुए कोई बिस्ट्रेशन बनाते हुए कोई डिजाइन बनाते हुए आप इस्तमाल करते रहेंगे अच्छा इसके ब सामने जो है एक जिसना से magnifying glass होता है उस तरह का एक चोटा सा एक icon बना हुआ आगया है और अगर आप गोर करें तो इसके अंदर plus का sign है दोस्तों ये Z press करने के बाद आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आप देख सकते हैं कि आपका जो पेज है वो zoom in होना शुरू हो जाए आप आल्ट की जो है वो कीबोर्ड के ओपर प्रेस करेंगे उसके बाद जब आप माउस के साथ क्लिक करेंगे तो ये देखें आप देख सकते हैं कि आपका जो पेज है वो zoom out होना शुरू हो गया आपका जो artboard है वो zoom out हो रहा है तो ये plus के sign के साथ आप zoom in करेंगे और alt को hold करके आप अगर रखेंगे तो ये आपका zoom out हो जाएगा और इस तरह से आप hand tool के साथ इसको वापिस कहीं पे भी लेके आ सकते हैं अच्छा मैं आपको एक और बताता चलूँ मज़े की बात कि यहां पे जो left bottom है आपके illustrator software का यहां पे आपके पास ये zoom की option दी गई है percentage की तो पर ये 200% पर अगर click करें तो ये देखें आपका जो page है वो 200% zoom हो चुका है इसी तरह से 800% और ये so on ये काफी ज्यादा percentage है को 64,000% आप अपने page को zoom कर सकते हैं ये देखें जी ये इस वक्त maximum capacity के उपर zoom tool के थूँ आप अपने artboard को zoom कर चुके हैं और अगर आप गोर करे तो screen के उपर आप देख सकते हैं कि आपका जो zoom tool है उसके अंदर से कोई sign इस वक्त मजूद नहीं है उसके अंदर से तमाम sign खतम हो गया और वो blank हो गया ये blank होने का मतलब है कि आप इस वक्त अपनी full zoom जितरा हो सकता है उतना आप अपने software में कर चुके हैं इसी तरह से आप यहां पर अगर वापस आएं तो यह आपके पास option है जी 100% की 100% जब आप इसको zoom करेंगे तो यह वापस standard जो आपका पूरा artboard है आपको आपके screen के उपर नजर आ जाएगा इसी तरह से आपके पास एक option है fit on screen यह देखें जैसे यह fit on screen करते हैं तो यह artboard आपका पूरा पू जूम टूल के थरू document को zoom in करना, zoom out करना सीखा और उसके लावा हमने hand tool के थरू अपने artboard को जो है वो handle करना सीखा कि हम उसको move किस तरह से कर सकते हैं उसको navigate किस तरह से कर सकते हैं तो यह दो tools बहुत ही important और basic से tools हैं इनको आपने अपने जहन में रखना है इनकी short keys भी याद कर लीजिए और इनको आप गाहे बगाहे जैसे जैसे आप designs बनाते जाएंगे और आगे में ऐसा practice इंशाला करते जाएंगे तो इन tools को हम basic tools के तौर पे साथ-साथ जो है वो इस्तमाल करते चले जाएंगे तो उमीद करता हूं कि आपको zoom tool और hand tool की अच्छे तरीके से समझ आगे होगी